भारतिय कुष्टी को 14 महीने पहले एक ग्रहन लगा था उस ग्रहन को हन्मान जी की क्रिपा से वो ग्रहन समाप्त हो गया और मैं हन्मान जी को अपना आराध मानता हूँ और मेरी जिन्दिगी की सुरुवात भी यहीं से हुई है जिस अस्थान पर हम खड़े हैं इसके महंत ग्यानदास जी जो अखाड़ा परिशत के अध्यक्ष भी रहे हैं उन्होंने अपना खून दे करके हमें जीवन दान भी दिया है राजनेतिक यात्रा में भी हनमान गढ़ी सहित पूरे अयोध्या का हमारे लिए सहयोग रहा है मान अपमान सह करके भी अयोध्या के संतों ने हमारे लिए खड़ा होने का काम किया है और इसलिए मैं आज दर्शन करने के लिए आया हूँ जहां तक अगला प्रस्णाप का होगा चुनाओ के संबंध में तो भारतिये हम भारत सरकार को धन्यवाद देते हैं और खेल मंत्राले को धन्यवाद देते हैं जिन्होंने निश्पक्ष धंग से वोड कराया पुल पच्चास मत्दाता थे उसमें से एक मत्दाता मध्द प्रदेश के मुखमंत्री बन गए जिस कारण उनका आना नहीं हो पाया दो मत्दाता विदेश में थे वो हमारे थे मत्द प्रदेश का मत्द भी हमारा ही था लेकिन 47 मत्द पड़े 47 मत्द में से 40 मत्द आपके इस सिस्स के प्रतिष्ठा के लिए पड़े मैं पूरे देश के उन मत्दाताओं का धन्यवाद देता हूँ ये ना किसी की हार है ना किसी की जीत है ये एक प्रक्रिया है हर चार साल पर होती रहती है और देश के पहलवान जो जूनियर पहलवान है ये उनके भविस्ट की जीत है और मैं किसी को हारा हुआ नहीं मानता मैं किसी को जीता हुआ नहीं मानता ये चार साल पर एक सामान प्रक्रिया होती है जिसके बाद ये चुनाव होता है हाँ जिसको हमने समर्थन किया था बनारस के रहने वाले है भुईहार बिरादरी के है और मोजी जी के संस्दिय छेतर से है कुस्ती से 200 वर्ष से जुड़े है इनका परिवार भी कुस्ती करता था आपने अपना क्या नाम था बड़े पहलन का मंगला राय जो देश के बड़े पहलवान होते थे सुख़़देव राय एक जमाना था यह उन्ही के परिवार से सम्मढ़दध है कुस्ती से यह परिवार जुड़ा हुआ है लेकिन फिर मैं कहना चाहता हूँ ये किसी की जीत नहीं है, किसी की हार नहीं है, ये कुस्ती के भविस्टी की जीत है मैं किसी के ब्यक्तिगात उपर बोलने के लिए नहीं आया हूँ मैं और ना किसी के दया पर जीता हूँ ये मतदाताओं ने जिताया है और देश के पहलवानों ने जिताया है और मैं हर्याना के पहलवानों को जिंदा बात करता हूँ हनमान गड़ी अयोध्याते मैं महाराष्ट के पहलवानों को जिंदा बात करता हूँ हनमान गड़ी के यहां से और देश के पहलवानों को आस्वासन देना चाहता हूँ कि जात के आधार पर मजभब के आधार पर प्रांत के आधार पर ना हमने कभी भेदवाव किया है ना आने वाली फट्रेशन करेगी कुस्ती को जो ग्रहन रगा था उस काम को ये लोग जल्द से जल्द आगे बढ़ाएंगे बोलो भारत माता की जय और हमान जी की जय